इसे स्वीकार करें। राजा पुस को बोलता देख अचंभित रह जाता है कि एक बिल्ला बूट पहना हुआ उसके सामने बात कर रहा है। राजा को पुस बहुत पसंद आता है। हमें आपके राजकुमार का तोहफा बहुत पसंद आया और तुम भी हमको बहुत पसंद आए। आज से तुम्हारा नाम पुस in the boots है। सेवकों, पुस की बहुत अच्छे से खातिरदारी की जाए। और अगली सुबह फिर से गाजर तोड़कर खरगोश पकड़कर राजा के महल उसकी बात मान ली और बोले, ठीक है, कल हम तुम्हारे महल में राजकुमारी के साथ आएंगे और साथ में भोजन भी करेंगे। ठीक है महाराज, अब मुझे आज्ञा दीजिए। इतना कहकर पुस घर के लिए चल दिया। पुस सोच रहा था कि राजा को बुला तो लिया है, पर महल कहाँ से लाऊंगा। पुस सोच ही रहा था कि उसे एक बड़ा सा महल दिखाई देता है जो एक भयानक दानव का था। पुस के दिमाग में एक आइडिया आता है।
हो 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 हो, बूट पहना हुआ बिल्ला, क्या बात।